है आचँ अब हो हम अगर व्रीएबट और के बात करते हैं तो हमारे पास जो कि एरेडियोलर डॉनट्स है् внеш टो चीजोंत का समोगी सब्सक्राइब हो ऑगी 378chair जो रेगिेलर डोञट्स है उसकी वेरियेबल कॉस्ट में में कि मेरियेबल कउसट तो ऊऑ याइट जी आइड़ाई करी थी तो अगर आप 2808 को और 973 को आड़ कर देते हो तो यह टोटल आपका 3781 बन जाता है इसी तरह से कस्टमाइज डोनट्स के लिए 737 और 243 737 और 243 दोनों को अगर मैं आड़ कर देता हूँ तो 980 बन जाता है 980 आपके पास यह वेरियेबल कॉस्ट आगे अब हमारे पास अगर हम अपने टोटल की बात करें कंट्रिब्यूशन की तो 6025.5 माइनस 3781 माइनस 980 यह आपके पास बजाता है 1264.5 1264.5 यह वही चीजए है जो हमने स्काली आप डीच है यह उस पर हमें ऑप्शन नंबर वन के हिसाब से यह पूरी वर्किंग बनती हां अब और किया अगर हम और की बात करते हैं तो आप्शन नंबर बन में लिखःवा था कि छो हम लहोर में शॉप उपन करेंगे उसमें हमारा एन्वाल रेन्ट होगा और रुपीज 2.52 मिलियन पे ये एवल इन एडिवांस हम 2.52 मिलियन का रेन्ट पे करेंगे और ये 2.52 मिलियन का जो रेन्ट होगा ये एड़्वांस में पे हो रहा होगा रेंट जो है रेंट जो है वो मेरी fix cost है जब मैं रेंट की बात करता हूं तो रेंट का amount मेरी fix cost का amount है तो अगर तो two point five two million तो पूरे साल का है तो पूरे साल का है लेकिन बहराल option number one के हिसाब से तो मेरी यह वाली fix कॉस्ट हो गई दूसरा अगर मैं नीचे एडिशनल इंफोर्मेशन देखता हूं तो इसमें पॉइंट नंबर फॉर चौते पॉइंट में लिखाव है फिक्स कॉस्ट अधर देन रेंट इस एस्टीमेटेड एट रूपीज पॉइंट एट मिलियन पर मन तो मैं जब यहां प मैं एक तो पॉइंट एट मिलियन और मैं इन थाउजन सारी चीज़ें लिख रहा हूं तो एक तो एट हंड़ेट थाउजन होगा वह माइनस करना ठीक है अधर अधर देन रेंट और रेंट का क्या माइनस करना है तो फाइफ टू जीरो डिवाइड बाइड बाइड बारा यानि कि यह 210 एक और आमांट आता है तो यह 210 भी माइनस हो जाएगा फिक्स कोस्ट जो रेंट की फिक्स कोस्ट है उसके हवाले से तो 800 भी माइनस हो गया और 210 भी माइनस हो गया इसके बाद एक और चीज़ जो आपको कंसर्डर करनी है वो यह है कि आप रेंट एडवांस में पे कर रहे हूं यहां पर लिखावा था एन्वेल रूपीस 2.52 मिल और इक चीज़ हो सकती है एडवांस याने के पहले पे करना याने के सेल्स रेविन्यू वेरियेबल कॉस्ट के जनेरेट होने से भी पहले पेमेंट कर दी है मैंने याने के साल के बिलकुल शुरू में पेमेंट कर दी है मैंने और इस पेमेंट के लिए मुझे कहीं से फंड at 14% per annum RL can borrow the required funds at 14% per annum RL can borrow the required funds at 14% per annum RL जो है इसको यह funds 14% per annum सालाना 14% पर मिल सकते हैं तो हमारी एक इंट्रस्ट की कॉस्ट भी होगी है ठीक है जी और अगर लेट से 2520 की पेविट करनी थी तो 2520 का 14% लेकिन यह तो पूरे साल का इंट्रस्ट बनेगा महीने का कितना होगा उसके लिए 12 से डिवाइड सो 2520 डिवाइड बाइड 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 यह तक्रिमत मन जाता है ट्वेडरी 9.449 की एक और और कोस्ट है और यह सारि कॉस्ट माइनस करकर में जो प्रॉफट आ रहा है यानि कि के कंत्रिभिशन में से सारी की सारी हम मैंने fix cost भी माइनस कर दी अगर मैं contribution में से सारी fixs माइनस कर देता हूं तो 1264.5 1264.5 में से माइनस हो गया 800 फिर माइनस हो गया 210 और फिर माइनस हो गया 29.4 तो हमारे पास पीछे बच जाता है 225.1 ठीक है जी आपके पास पहले अप्शन के हिसाब से जो प्रॉफिट आ रहा है वो है 225.1 सही है सेल्स रेविन्यू और वेरियेबल कॉस्ट हमने लास क्राश्ट पर डिसकस किया था उसी को मैं आगे लेकर गया तो जो कंट्रिबूशन आई उस कंट्रिबूशन में से मैंने फिक्स कॉस्ट को माइनस किया रेंट को माइनस किया इंट्रस्ट को माइनस किया और प्रॉफिट की वैल्यू पर आगे ये कंपनी का प्रॉफिट है ये कंपनी का मुनाफ़ा है ये कंपनी का प्रॉफिट है ये कंपनी का मुनाफ़ा है ये कंपनी ने जो प्रॉफिट कमाया है ना मैंने उस चीज की वर क्लियर है अच्छ तो हमें पादा चल गया कि कंपनीगा जो प्रौफइट है न कंपनी का जो प्रौफइट है वह कित्म है है तो कंपनीगा जो प्रौफइट है वो 225.1 है ने कि हमारे पास दर सवाल की requirement थी वो क्या थी हमारे पास सवाल की जो requirement की वो थी compute the net profit per month company का एक महीने का net profit calculate करो and margin of safety percentage और margin of safety की percentage calculate करो under both options दोनों options के हिसाब से दोनों options के हिसाब का मतलब है option number one के हिसाब से और option number two के हिसाब से दो options है compute the net profit per month and margin of safety percentage अंडर बोथ options and recommend the most suitable option to RL और RL को जो सबसे suitable option हो recommend करो अभी हमने सिर्फ profit calculate किया अभी हम margin of safety हमने compute नहीं किया हमने margin of safety को calculate नहीं किया margin of safety की calculations अभी बाकी है अभी हमने सिर्फ और सिर्फ जो चीज calculate करी है वो यह देख रहा है कि company अगर option number one पर जाती है पहले option को opt करती है तो company का जो profit होगा न वो कितना होगा और पहले option के साब से company का जो profit होगा वो 225.1 होगा margin of safety वाला पार्ट अभी हमने touch नहीं कर रहा है वो हम थोड़ी देर में करते हैं अच्छा हम अब option number two की भी working कर लेते हैं option number two की भी पूरी working कर लेते हैं फिर margin of safety देख लेंगे तो अगर मैं option number two पर आता हूं अगर मैं option number two पर आता हूं तो again option number two में मैं टॉप पर लिख लेता हूं rupees in thousand ठीक है जी अच्छा कुछ workings तो same होंगी sales revenue regular doughnuts का sales revenue customized doughnuts का variable cost regular doughnuts की variable cost customized doughnuts की यह आमाउंट तो 4680 ही है यह आमाउंट 1345.5 ही है इन दोनों को हम add कर देते हैं ठीक है अगर हम इन दोनों को add कर देते हैं थोड़ा सा variable cost में गैप दे दूँ तो मेरे पास 4680 प्लस 1345.5 यानि के total बन जाता है 6025.5 यह आमाउंट भी 6025.5 ही है इसमें से इसमें से यह total sales revenue इसमें से variable cost माइनस करते है variable cost regular doughnuts की variable cost customized doughnuts की यह भी जो last class में हमने values पढ़ ही ती वही values है यानि के यह वाली value 3781 ही है और यह वाली value 980 ही है इसमें कोई फर्क नहीं है ठीक है जी यहां तक हमारे पास कोई difference नहीं था और यह values हमने last class में जो work out करी थी last class हम यहाँ तक हमने पढ़ा था के भी sales revenue और variable cost को compute के या था तो यह सारी values वही हैं इसमें कोई difference नहीं है अब हम आगे भढ़ते हैं अब जब हम आगे भढ़ते हैं न बेटा तो अब हम option number two कर रहे हैं अच्छा option number two क्या था option number two यह था कि monthly rent और 0.1 million option number two में जो जगह हम किराय पे ले रहे थे उसके बारे में यह लिखावा था कि आप एक महीने का point one million का rent दोगे अब यह point one million का जो rent है यह हो गया fixed point one million का rent हो गया fixed plus इसके साथ-साथ क्या दोगे plus two percent commission on total sales और जो जगह आपने किराय पे ली है उस बने ने यह बुला है कि आप जो आपकी sales होगी ना उसका 2% भी दोगे यह sales का 2% यह हमारा commission होगा payable at the end of each month और हर महीने के आखर में आप payment करोगे अब यहाँ पर क्या हो रहा है यहाँ पर यह हो रहा है कि आपके पास एक तो rent है point one million का और एक commission है commission sales का two percent है अच्छे देखे रेंट वाला हिस्सा तो है ना वो तो fix cost है rent वाला हिस्सा fix cost इसलिए है क्योंकि जितनी भी sales हो वो value change नहीं होगी और हमने यह पढ़ावा है कि अगर कोई cost change नहीं होती है तो वो fix cost होती है लेकिन commission वला जो हिस्सा आोगा वो variable cost है So इसका मतलब यह हो गया कि अभ मेरे पास variable cost में ऐक और चीज भी आ रही है जिसका नाम है commission और कमिशन कितना है क्याएं सर्क ने सीडिल न है तो मैं लाया करते हैं सिक्सी जीरो टू फाइपक्वास जचे सब्सक्राइब करते हैं से मडियन कर z के are 120.51 मुझे कमिशन पे करना है जिससे मैंने जागा किरायपे लिए है उसने ये बुला है कि एक तो तुम किराया दोगे 0.1 मिलियन वो फिक्स्ट होगा और मैं तुमसे सेल्स के 2% के बराबर कमिशन भी लूँगा तो जो सेल्स है 6025.5 उसका 2% कमिशन 6025.5 का 2% गा तो वो 120.51 बनता ये कंशन भी करना होगा तो अगर मुझे ये कंशन भी पे करना होगा तो इसे साब से मेरी जो contribution आएगी इसे सापसे मेरी जो contribution आएगी वो contribution कैसे आएगी इसे सापसे मेरी contribution calculate हो जाएगी 6025.5 6025.5-3781-980-120.51 इसका मतब ये मन्द है 1143.99 1143.99 ये contribution आप contribution में से हम अपनी fix cost माइनस कर लेते हैं अच्छा अगर fix cost माइनस करता हूं तो लाख रुपए या पॉइंट वन मिलियन का रेंड है rent के अमाउंट माइनस कर देते हैं वो ये एक लाख है ठीक है rent की आमाउंट जुई है वो एक लाख रुपए रेंड के अलावा रेंट के इलावा 800,000 या आठ लाक रुपए हैं वो भी माइनस कर देते हैं इसके इलावा इस दूसरे वाले केस में इंटरस्ट की कॉस्ट नहीं है इसले क्योंके रेंट एडवांस में नहीं पे हो रहा है महीने के आखर में पे हो रहा है पहले से पे नहीं किया जा रहा तो अब हमारे पास अब हमारे पास जो इस दूसरे सिनेरियो में दूसरे सिनेरियो में प्रॉफिट आएगा दूसरे सिनेरियो में जो मेरा प्रॉफिट आएगा वो होगा 1143.99 माइनस वन हंड़ेड माइनस एट हंड़ेड यानि कि यह आ जाता है 243.99 243.99 ठीक है जी तो यहां तक हमने क्या किया हमने option number 1 और option number 2 option number 1 और option number 2 दोनों options के हिसाब से हमने अपना profit and loss account बना लिया option number 1 के हिसाब से profit 225.1 आ रहा था और option number 2 के हिसाब से profit 243.99 आ रहा है ठीक है clear है अच्छा अब हम अपने margin of safety वाले पार्ट की करब बढ़ते हैं और margin of safety को जरा समझने की कोशिश करते हैं लेकिन उससे पहले यह बहुत ज़्यादा जरूरी है कि आपको उपर वाली चीजें वो समझ में आ गई हो और उमीद करता हूँ कि वो चीजें आपको समझ में आ गई होंगी सही है जी इसका बहुत सारा हिस्सा जो है वो आपके पिछले वाले जो पढ़ाई है उससे link है तो I hope कि आपको बाते समझ में आ गई होंगी अच्छा जी अब जरा हम margin of safety calculate करने से पहले जो है न वे छोटी सी example लेता है मार्जोन सेफटी समझते होता क्या है एक कंपनी है उसके एक यूनिट की जो selling price है वो 45 है वेरियेबल कॉस्ट पर यूनिट जो है न वो ट्वेंटी है पिक्स कॉस्ट जो है फिक्स कॉस्ट जो है वो है 100 ठीक है अगर यह information है तो पहले तो हम contribution पर यूनिट calculate करते हूं contribution पर यूनिट होती है selling price माइनस वेरियेबल कॉस्ट पर यूनिट selling price है 45 वेरियेबल कॉस्ट पर यूनिट है 20 तो contribution पर यूनिट आगई 25 अगर हम break-even point दूनने अगर हम break-even point दूनना चाहें break-even point in units दूनने तो उसके लिए हम fix cost को contribution पर यूनिट से divide करते हैं fix cost है 100 रुपे की contribution पर यूनिट की जो वैल्यू है वो है 25 रुपे की इसका मतलब break-even point in units दूनने वह चार यूनिट से यानि कि कंपनी जब चार यूनिट बनाकर बेचेगी कंपनी जब 45 की बिकती ही अगर तो चार चीज़ें कितने रुपे में बिकेंगी अगर एक चीज़ 45 की बेक रही है ना तो चार चीज़ों का से रिविन्यू एक सो असी होगा और फिर वेरिवल कोस्ट की बात कटने है एक चीज़ की वेरिवल कॉस्ट वी से चार चीज़ों के असी होगी अच्य फिर कंट्रीबुशन کی माइंस करेंगे सौ बेकी कंट्रीबुिशन अच्mayक की बात करते हैं कि याने के कम्पनी जो है वो ना प्रॉफिट का मां रही होगी ना लॉस का मां रही होगी ना प्रॉफिट होगा ना लॉस होगा ऐसी सीचुवेशन को ऐसी सीचुवेशन को हम company का break even point कहते हैं ठीक है जी यह बात समझ में आ रही है अच्छा अब assume कर लो assume कर लो के company क्ep estatus को कुई मिसला नहीं आना पहले ये बता दो ऑच्छा कंपनी लेट से 16 युनिट्स बेच रही है या कंपनी कंपनी 16 युनिट्स बेच रही है देखो यह है actual sales यह क्या थी break even point की working या break even sales actually अभी actually अभी company 16 units बनाकर बेच रही है अगर company अभी 16 units बनाकर बेच रही है तो कंपनी का जो सेल्स रेवेन्यू होगा वह साथ सो बीस रुपए होगा कंपनी की जो वेरियेबल कॉस्ट होगी वह तीन सो बीस रुपए होगी कंपनी की जो कंट्रिब्यूशन की वैल्यू होगी वह साथ सो बीस माइनस तीन सो बीस यहाने के चार सो रुपए होगी कंपनी की जो fix cost होगी वो 100 रुपए होगी और company का जो profit होगा वो 300 रुपए होगा ठीक है अच्छा अब देखो यहां पर हमें यह पता चल गया कि अगर let's say मैं यहां पर units लिखूँ 0 units, 2 units, 4 units, 6 units, 8 units, 10 units, 12 units, 14 units, 16 units हमें यह पता है कि company अगर 0 या 2 units बेचेगी हमें यह पता है कि company 0 या 2 units बेचेगी तो company loss में होगी, नुकसान में होगी करेक्ट हमें यह पता है कि कंपनी अगर चार यूनिट बेचेगी तो कंपनी ब्रेक इवन पर ओगी ब्रेक इवन पॉइंटर कंपनी का या निकि यहां पर अट फाइदा होगा न लेकिन अगर कंपनी 788-79-107-28-1924 और यहां यहां एकर चार युनिट्स पर है तो पांच यविड़ उनिट्स साथ यूनिट में उसकी परफॉमस। में होगी अच्छा कंपनी अभी कहा है सर अभी सोला यूनिट्स बनाकर बेच रही है, company अभी 16 units बनाकर बेच रही है, अच्छा but का ब्रेक इवन पॉइंट चार यूनिट पर हैं तो इसका मतमत जो कि है कि पहुत जाधा आगे यूदि उनने के बहुत जादा आगे हूं इसे अ यानि के कह दो विमें 16 यूद बेचरा हूं प्रेके एंट तॉ मैं break even سے 12 units आगे हूँ मैं break even पॉइंट से 12 units आगे हूँ या गर मेरे हालाद अगर company के हालाद बरे हो गए और company जो है वह 12 units करेंट लेवल से करेंटली 16 units बेच रही है अगर उसके हालाद इतने बरे होगे कि वह 12 चीज़ें और कम बेच रही होगी फिर भी फिर भी फिर भी ऐसा नहीं होगा कि वो loss में हो वो break even पर पहुँचेगी तो आपको margin of safety in units ये बताता है कि आप break even point से कितना आगे हो ठीक है ये margin of safety in units हो गया ये margin of safety in units हो गया इसी दहना से margin of safety in terms of sales revenue या rupees भी होता है उस case में आप actual sales revenue और break even point sales revenue का difference लेते हो actual sales revenue आपका कितना है actual sales revenue 720 ब्रेक इवन पॉइंट का sales revenue कितना ब्रेक इवन पॉइंट का sales revenue 180 है तो इसका मतलब यो गया कि अगर मैं 720 और 180 का difference लूँगा तो इसका मतलब यो गया कि margin of safety in rupees होगा ना वो 540 होगा ठीक है जी यानिके वो यह बताएगा कि भाई अभी आपका sales revenue कितना है अभी आपका sales revenue कितना है और break even point पर आपका sales revenue था वो कितना था और आपको वो यह बता रहा होगा कि आपकी जो actual sales है वो break even point के sales revenue से कितनी आगे है तो margin of safety का जो sales revenue है वो 540 है यानि क्या आपकी current sales 720 है break even point पर sales revenue 180 होता है तो आपका current sales revenue margin of break even के sales revenue से पांसो चालेज ज्यादा अच्छा जितना ज्यादा होना उतना अमूमन बेहतर होता है हाईर कि इस कि बैटर इस कि जाहरे कंपनी break even से जतना ज्यादा आगे होगी उतने कंपनी के profits contribution ज्यादा होगी ठीक है हाँ आईश्या break even के बाद बिलकुल जितना भी हमारा contribution में जाफा होगा वो पूरा profits का हिसा बनेगा और हमें margin of safety यह बताता है कि हम अपने break even पॉइंट से कितना ज्यादा आगे हैं in terms of sales revenue अच्छा यह misconception नहीं रखना यह misconception नहीं रखना कि सर अगर मेरा margin of safety पांच सो चालेस है तो मेरा profit पांच सो चालेस होगा नहीं margin of safety in rupees जो आ रहा है पांच सो चालेस वो यह बता रहा है कि आपका sales revenue break even point के sales revenue से कितना ज्यादा है लेकिन जाहर है कि जब sales revenue ज्यादा होगा due to increase in units तो फिर variable cost भी तो increase होगी variable cost भी increase होगी तो profit पांच सो चालेस से increase नहीं होगा यह जो पांच सो चालेस है यह आपको यह बताता है कि भई आप जो है वो कितना आगे हो देखो profits में 300 का इजाफा हो रहा है इसलिए क्योंकि जब पांच सो चालेस से sales revenue increase होगा तो साथ में variable cost में भी तो इजाफा आया होगा तो profit में पूरा का पूरा sales revenue के बराबर इजाफा नहीं आया होगा बात समझ में आ रही है देखो अगर मैं 12 units break even से ज़्यादा बेच रहा हूं अगर मैं 12 units break even से ज़्यादा बेच रहा हूं है तो net profit का increase 300 होगा ठीक है जी बहाराल break even point margin of safety आपको यह बता देता है कि आपका actual जो आपके units है वो break even point के unit से कितना आगे हैं या margin of safety रुपीज आपको यह बता देता है कि आपका actual sales revenue जो है वो break even point के sales revenue से कितना जादा आगे है अच्छे यह चीज़ें in terms of percentage भी calculate करी जाती है यानिके ऐसा भी होता है कि हम इसको यह calculate करें margin of safety in percentage is equals to actual units minus break even units divided by actual units into hundred percent यानिके 16-4 divided by 16 into hundred percent अब जारह इसको पहले calculate करते हैं यह 12 divided by 16 हो जाएगा which is 75% यह इसको हम ऐसे भी calculate कर सकते है margin of safety in percentage margin of safety in percentage is equals to actual sales revenue minus break even sales revenue actual sales revenue minus break even sales revenue divided by actual sales revenue into 100% which means 720 minus 180 divided by 720 into 100% इसके जी 720 minus 180 divided by 720 into 100 यहानिके 75% यहां से भी आ रहा है अब सर्विये margin of safety percentage क्या बताता है वह हम देखते हैं लेकिन calculate करने के यह actual units minus break even units divided by actual units 75% आ रहा है अब देखो यह 75% आपको क्या बताता है आपने पहले यह देख लिया था कि मैं 16 units बना रहा हूं चार units पर मेरा ब्रेक इवन था यानिके ब्रेक इवन से मैं 12 units आगे हूं बिलकुल सर्विये देखा था हमने फिर आपने यह भी देख लिया था कि अब यह 75% क्या बताता है यह 75% यह बताता है कि देखो अगर तुम actual units का margin of safety percentage लोगे न तो तुम्हें पता चल जाएगा कि तुम कितना आगे हो यानि कि तुम्हारे actual units है 16 margin of safety percentage है 75% तो 16 का 75% अगर हम लेते हैं 16 का 75% लेते हैं तो 12 आ जाएगा यानि कि वो यह बता देगा कि तुम in terms of units अभी जितने units बना रहे हो वो तुम्हारे break even point के units से कितना आगे हैं 12 units आगे हैं इसी तरह से अगर कोई बच्चा actual sales revenue actual sales revenue को margin of safety percentage से multiply कर देता है यानि कि वो यह बूलता है कि सर मेरा actual sales revenue 720 रुपए है margin of safety की percentage 75% है तो 720 का जब वो 75% लेगा तो 720 का 75% आ जाएगा 540 और वो 540 उसको यह बता रहा होगा कि तुम break even point से in terms of sales revenue कितना आगे हो किसी सवाल में margin of safety की percentage दीवी हो और actual units दीवे हो किसी सवाल में margin of safety की percentage दीवी हो और actual units दीवे हो तो आप इन दोनों को multiply करोगे तो आपको यह पता चल जाएगा कि आप कितने units आगे हो break even points से किसी सवाल में अगर actual sales revenue की value दीवी हो और साथ में margin of safety की percentage दीवी हो तो अगर आप actual sales revenue को margin of safety की percentage से multiply करोगे तो in terms of sales revenue आपको पता चल जाएगा in terms of sales revenue आपको पता चल जाएगा कि आप margin of safety से कितना जादा आगे हो तो यह आपके पास वह है वो margin of safety का formula होता है यह आपके पास margin of safety का formula होता है इस तरह से आप अपना margin of safety calculate करते हो अगें जितना जादा margin of safety होगा उतना जादा बहतर होगा जितना margin of safety जादा होगा उतना जादा बहतर होगा क्यों उतना जादा बहतर होगा उतना आप safe region में होगे उतने आपके अगर current हालाद खराब भी होगे तो आप फिर भी losses में नहीं जाओगे सही जी ये बात समझ में आती है अच्छे इसके साथ साथ इसके साथ साथ एक काम करते हैं कि इसी example में कुछ और चीज़ें भी calculate कर लेते हैं मिसाल के तोर पर यहां पर अगर लेट से मुझे ब्रेक इवन पॉइंट इन यूनिट्स दूनना है तो ब्रेक इवन पॉइंट इन यूनिट्स का हमने तरीका एक जो सीखाव है formula जो एक सीखाव है fix cost को contribution पर यूनिट्स से divide कर दो fix cost मेरी 100 थी contribution पर यूनिट मेरी 25 थी तो break even point in यूनिट्स चार यूनिट्स आ रहा था इसी तरह से अगर मुझे break even point in रूपीज दूनना है तो break even point in रूपीज दूनने का break even point in रूपीज दूनने का एक जो तरीका है वो यह है कि मैं break even point in units को break even point in units को multiply कर दूँ सेलिंग प्राइस से तो break even point in यूनिट्स रहे वो चार यूनिट्स है और चो selling price है वो 45 है ठीक है जी तो चार यूनिट्स है और 45 है यानि के मेरे पास break even point in रूपीज जो आएगा वो 180 आएगा एक और तरीका होता है CS ratio वाला तरीका CS ratio वाले तरीके में क्या करते हैं हम सबसे पहले हम contribution to sales ratio धूनते हैं वो भी एक previous वीडियो में detail में discuss वागा है यहां पर वापस से मैं discuss कर दूँ CS ratio धूनने के दो तरीके हैं CS ratio धूनने के दो तरीके हैं एक है contribution per unit divided by selling price into 100% इस तरीके में क्या होगा इस तरीके में आपकी contribution per unit जो है वो 25 है आपकी जो selling price है वो 45 है और इसको अगर मैं 100% से multiply कर देता हूँ तो 25 divided by 45 into 100 यह बन जाता है आपका 55.55% 55.55% या 56% तकरीबन 56 चलो या फिर आप total contribution को sales revenue से divide कर दो बाराल अभी हम पहला वाला तरीका अप्लाए करते हैं एक और तरीका जो हो सकते हैं वो यह है कि total contribution को sales revenue से divide करकर और 100% से multiply कर दो चलें वो भी कर लेते हैं मिसाल के दोपे 16 units का 16 units का total contribution 400 है solar units का total sales revenue 720 है तो अगर मैं इससे calculate करना चाहूंगा तो मैं 400 divided by 720 multiplied by 100 करूंगा यह आ जाएगा हमारा 55.55.56% ठीक है और break-even point break-even point in rupees calculate करने का जो दूसरा तरीका है वो दूसरा तरीका है कि आप अपनी fix cost को आप अपनी fix cost को CS ratio से divide करतो हमारी example में fix cost 100 रपे है और CS ratio 55.56% है तो 100 divided by 55.56% तो यह आपका जनाब आ जाता है again 180 इस तहना से भी आप अपना break-even point in rupees दून सकते हो और break-even point in rupees का मतलब यह है कि कितना हमारा sales revenue होगा जब हम break-even point पर होंगे ठीक है जी तो यह सारी discussions मैंने जो है वह सवाल के बीच में margin of safety से relevant discussion कर ली और आप लोगों को यह समझा दिया कि आखर हमारे पास break-even point और margin of safety इनका क्या concept है अच्छा अब हम जड़ा उपर जाते हैं वापस से चले जी अब हमारे पास इसने हमें लिखकर दिया था compute net profit per month हमें net profit per month calculate करना था and margin of safety percentage और margin of safety की percentage calculate करने के लिए हम या तो यह formula यूज कर सकते है या फिर इसके नीचे वाला formula यूज कर सकते हैं अच्छा क्योंके सवाल में क्योंके sवाल में मेरे पास actual sales revenue है क्योंके सवाल में already मेरे पास actual sales revenue है तो मैं दूसरा वाला तरीका अप्लाई कर लेता हूँ इस सवाल में इस सवाल में मैं प्रेफिरेंस इसीज को देता हूँ कि मैं दूसरा तरीका अप्लाई कर लूँ क्योंकि मेरे पास actual sales revenue already मौझूद है सरफ और सरफ break even sales revenue धुनना ब्रेक इवन sales revenue धुनना तो margin of safety आ जाएगा अच्छा ब्रेक इवन sales revenue धुनने के लिए क्या करेंगे ब्रेक इवन पॉइंट का sales revenue धुनने के लिए ये वाला formula अप्लाई कर लेते हैं अच्छा इस formula को अप्लाई करने के लिए क्या क्या चाहिए fix cost वो तो directly मौझूद है और दूसरा सीएस रिशो सीएस रिशो टोटल कंट्रिबिशन डिवाइड़ेड़ वे टोटल सेल्स रेविन्यू से आ जाएगा तो अब जरह स्टेप सुनिएगा हम आजन सेफटी काल्कुरेट करने के लिए क्या स्टेप्स फॉलो करेंगे नंबर वन पहले हम सीएस रिशो धून लेंगे जो उपर और और ऑप्शन टू यह उसका जब हम सीएस रिशो धून लेंगे तो हमारे पास ब्रेक इवन पॉइंट का सेल्स रेविन्यू आ जाएगा क्यो थे क्योंकि उसमें चाहिए ब्रेकिवन पॉइंट से विशेवन हिए वह दोनों चीजे हमारे पास अल्री मौझी हुआ है तो चले जरा हम ऊपर चलते हैं हम ऑप्शन नंबर वन को अगर हम देखते हैं पहले हम ऑप्शन नंबर वन को अनलाइस करते हैं ऑप्शन नंबर व पॉइंट पाइव डिवाइड बाई सेल्स रेवेन्यू जो के है 6025.5 6025.5 मुल्टिप्लाइट बाई 100 परसंट तो ऑप्शन नमबर वन के हिसाब से 1264.5 डिवाइड बाई 6025.5 मुल्टिप्लाइट बाई 100 यह आपका बन जाता है तक्रीवन 20.99 परसंट ठीक है जी CS ratio आपका 20.99 परसंट है सही है देखें आपने आपने आपकी सवाल की requirement देखनी थी सवाल यह कहता था कि मुझे margin of safety in percentage बताओ मैं जारा एक बार repeat करता हूँ सवाल हमें बोलता था कि हमें margin of safety in percentage calculate करकर दो यानि कि सवाल मुझे यह बोल रहा था सवाल मुझे यह बोल रहा था कि भाई आप margin of safety in percentage calculate करो अब जब मैं margin of safety in percentage calculate करूंगा तो उसके लिए या तो पहला formula लगेगा which is actual units minus break-even point units divided by actual units into 100% या तो दूसरा formula लगेगा which is actual sales revenue minus break-even sales revenue divided by actual sales revenue into 100 अब हमारे पास हमारे पास already actual sales revenue मौझूद है तो हम दूसरा formula लगा लेते हैं क्योंकि दूसरा formula लगाने के लिए सिर्फ और सिर्फ हमें break-even point का sales revenue जो है उसकी जरूरत है ठीक है अब जब break-even point के sales revenue की जरूरत है तो उसके लिए ये वाला formula ब्रेक-even point का sales revenue कैसे आता है fix cost को CS ratio से divide कर दो अब जब हम break-even point के sales revenue को calculate करने गए तो CS ratio नहीं है CS ratio सबसे पहले हमें दूढ़ना पड़ेगा तो हम जो steps follow करेंगे न बेटा इस सवाल में वो steps ये follow करेंगे कि सबसे पहले हम CS ratio धून दोढ़ेंगे क्योंकि CS ratio से हमें break-even point کا sales revenue मिलेगा साही है सर हम CS ratio धून लेते हैं जब हम CS ratio धून दोन लेगे तो उपर जाता हूँ मैंने option number one जो पहला option था उसका CS ratio calculate किया option number one में मेरे पास ये contribution है 1645.5 और option number one का ये sales revenue है तो contribution divided by sales revenue से मेरा ये CS ratio आ गया ठीक है जी ये आपके पास आ गया option number one का CS ratio अब fix cost को डिवाइड करना है CS ratio से fix cost को CS ratio से इसले डिवाइड करना है ताकि break even point का sales revenue आ जाए अच्छा सर fix cost कितनी है भाई option number one की आप fix cost देखो ना क्या क्या है option number one में आपके पास 800 रुपए 210 रुपए और 29.4 800 जमा 210 जमा 29.4 सर ये total fix cost को आदिए 1039.4 तो 1039.4 डिवाइड बाइड बाइड सी एस रिशो सी एस रिशो है 20.99 परसंट ठीक है तो अब आप जरह 1039.4 को डिवाइड कर दो 20.99 परसंट से यह आपके पास आ जाता है 4951.88 4951.88 यह आपका break even point का sales revenue आया है फिर margin of safety का formula margin of safety in percentage calculate करना उसका formula actual sales revenue actual sales revenue actual sales revenue कितना option 6025.5 minus break even point sales revenue minus break even point sales revenue यहने के 4951.88 divided by actual sales revenue यहने के 6025 6025.5 इसको calculate कर देते हैं तो भी 6025.5 minus 4951.88 divided by 6025.5 multiplied by 100 यहने के 17.8 परसंट 17.8 परसंट 17.8 परसंट 17.8 परसंट हमारा margin of safety आ है ठीक है जी सेकेंड ऑप्शन ऑप्शन नंबर टू ऑप्शन नंबर टू ऑप्शन नंबर टू ऑप्शन नंबर टू जो है उसमें हमारे पास जो contribution है वो है 1143.99 वो है वो है 6025.5 multiplied by 100 करेंगे तो भई 1143.99 divided by 6025.5 multiplied by 100 यह बन जाएगा आपका 18.98 परसंट 18.98 परसंट आपका जो है वो CS ratio आ गया फिर हम क्या करेंगे fix cost को अच्छा सेकेंड option में fix cost 900 रुपया तो 900 को हम divide कर देते हैं 18.98 परसंट से तो 900 fix cost divided by CS ratio यहनिके 18.98 परसंट यह आ जाते हैं आपका 4741 4741 जो है वो आपका break-even point का से रेविन्यू है margin of safety percentage में calculate करने का जो हमने formula पढ़ा वो पढ़ा actual sales revenue actual sales revenue minus break-even point का sales revenue divided by actual sales revenue into 100% तो यह आ जाता है आपका 6025.5 minus 4741 divided by 6025.5 into 100 यानि यह बन गया आपका 21.31 परसंट यह बन गया आपका 21.31 परसंट जतना जादा होगा उतना अच्छा है margin of safety के जादा होने का मतलब यह है कि उतना ही आप अपने sales revenue से आगे हो उतना ही आप को बोला था compute the net profit per month and margin of safety percentage अंडर बोत options दोनों options का आप margin of safety और profit calculate करो and recommend the most suitable option to RL और company को यह बताओ कि इन दोनों में से क्या suitable option है तो अगर हम दोनों options देखते हैं option नमबर वन में मेरा profit 225.1 है option नमबर टू में मेरा profit जो है वो 243.9 है based on profit based on profit based on profit मुझे लग रहा है option टू बहतर है इसके क्योंके profit इदर जाब है दूसरा option वन का margin of safety 17.8 परसंट है option नमेर टू का margin of safety 21.31 परसंट है अगें जतना margin of safety ज़ादा होता है उतना बहतर होता है तो मेरी recommendation क्या होगी मेरे recommendation होगी कि मैं option number option number two के लिए जाओ मेरी recommendation होगी कि मैं option number two के लिए जाओं यह सवाल बहुत तगड़ा अच्छा बहतरीन सवाल जिसमें बहुत सारी चीज़ें टेस्ट होई हैं उमीरे कि आप इस लेक्चर को बहुत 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 और बहुत अच्छे से देखो